सबसे पहले देखते हैं आपके आसूस के आपके पार्टनर के लिए पॉर आफ कप किंग आप स्वोर्ड आपके पार्टनर के अनर्जी देखते हैं क्या है दट्टाव ओके डटाम प्रेंस इसा लग रहा है आप में से बहुत से लोगों का इसा रिलेशनशिप हतम हो चुका है और आप अपनी लाइफ में एक नया लव वैलकम करने वाले हैं और सेवन अफ कप बॉटन कार्ड है ओके और फॉर अफ कप इस लौर अनर्जी एंडर टावर अनर्जी तो मैं यह कह सती हूं कि आपके जो पार्टनर हैं वो भी कुछ तक सोचते हैं कि यह रिलेशनशिप काम नहीं कर सकता है और कहीं नहीं आप भी इमोशनली बहुत टूटे हैं हो सब्सक्राइब आपने से बहुत से लोगों का अपने पार्टनर से बात नहीं हो रहा है या फिर कहीं न कहीं इमोशनली बहुत टूटे हुए हैं आप को ऐसा लग रहे है कि शाद इस डिलेशनशिप का कोई फ्यूचर नहीं है अगर आप मैरेड हैं तो भी आप कहीं कहीं इमोशनली ड्रेन हैं आप मेंसे बहुत से लोग हो सकते हैं डिवासी हो सकते हैं क्योंकि मैं बहुत स्टॉंग एनरजी फ्री करें जिसमें एक बहुत बिटर पास से आप नेकले हैं आप मेंसे बहुत से लोग हैं जो एक नया प्यार ढूंड रहे हैं एक नया इंसान जो आपको ट्रस्ट कर सकें, जो आपको जज ना करें, आप शान्ती चाहते हैं, आप ऐसा इंसान चाहते हैं, जो आपको प्यार करें, आपको जज ना करें, मुझे असा लग रहा है कि आपके पार्टनर आपसे रिलेशन्शिप में भाग रहे हैं, उनको लगता है ये बात कर रहे हैं आपसे उस तरीके से नहीं बात कर रहे हैं जैसे आप इंसे बात करना चाहते हो या आप इंसे एक्सपेक्ट कर रहे हो मुझे है लग रहा है कि आपके युदुम के ज़रला को उपन हлись कोई आधकर हुआ है कि अगर आपकी पार्टर है करने रहे हैं को अपको लिखा ने हो बात करना चाहते हैं कि forestry ने रहा है आपके जरुग है ज़रला हुआ है कि मुझे हम आपकीत ओण करने हैं हैं बहुत करना चाहिआ हैं लेकिन वो बात कर नहीं पा रहे है एनरजी स्टॉप है एक जगर पर जी फ्लो उतना तेज मेरेन जिसे पाया है inNot based pun करॐत करना चाहते हैं बहुत कुछ आपको बताने को ने बात करने का जर्या है वहां पे blockage जहें कहीं ना कहीं बहुत strong blockage जिसकी वज़े से वह आप से तरीके से communicate नहीं कर पा रहे हैं या फिर अगर आप दोनों के बीच में communication हो रहा है तो वह communication नहीं हो रहा है और अगर आप दोनों के बीच में पार्टनर पर ऐसा लगता है कि आप उनको space ही नहीं देते हैं relationship में, ठीक है, उनको ऐसा लगता है कि इस relationship में आने से उनका दम उठता है, आप बहुत जादा possessive हो जाते हैं उनको, अप हर चोड़ी-चोड़ी चीज़ों को उनसे फूशते रहते हो, एक तरीके से आप उनको control क करने लगते हो, यह उनको लगता है ऐसा, अब आप अपनी energy समझो कि आपकी energy क्या है, कही न कहीं, मुझे सच में यह चीज़ लग रही है कि आप कहीं न कहीं control करने की कोशिश करने लगते हो उनको, okay, you try to become boss in a relationship, okay, अगर आप male है, अगर आप male person है जो यह वीडियो देख रह है, तो please आप इस चीज़ पर काम ज़रूर करें, so मुझे ऐसा लग रहा है कि आप जो है, वो सिर्फ सिर्टी का एक पहलू देख रहे हैं अपने relationship में, और आपको लगता है, उसके आगे कुछ है नहीं, actually में temperance का काहट आया है आपकी reading में, जो कि वहाल ब्यूटिफुली य कि आप इस relationship को बहुत अच्छे से कर सकें, लेकिन कहीं न कहीं आप उसको balance ही नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, और जो आप बोल रहे हैं, वो सही तरीके से बैट नहीं रहा है, आपके लिए हर्मिट का काड़ा है, आपकी problem का solution हर्मिट है, okay, so कुछ टाइम आप एकांत में रह करतें, okay, और reason find out करेंगे, आपका और आपकी partner का relationship में ये issue हो क्यों रहा है, अगर आप ये problem find out कर लेंगे, आपको solution मिल जाएगा, ठीक है, और आपका relationship अगर ठीक करना है, तो आपको उनसे emotionally connect होना पड़ेगा, आपके partner जो है, वो बहुत ही fire energy को carry करते हैं, वो बहुत अपना space चाते हैं, वो चाते हैं कि मुझे मेरा time चाहिए, मुझे मुझे मी time चाहिए, मुझे आप उस time पे interfere मत करो मिली life में, ज्यादा उनकी life में walk मत करोआ, उनको उतना space दोआ, और आप अपने लिए भी कुछ time निकालो, क्योंकि कही ना कहीं relationship में आप खुद और आपका भी निमाग खराब हो रहा है, तो जिन लोगों का relationship है, ठीक है, और जो इस relationship पे काम करना चाहते हैं, जो सच में relationship पे काम करना चाहते हैं, आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले boss ही नहीं बन रहा है, और अपने partner को control नहीं करना है, और साथी साथ control ना करते आपकी reading में मुझे बहुत strongly लग रहा है कि आपको थोड़ा time spend करना चाहिए, खुद के साथ, okay, four of sword, फिर से बोल रहा है, time, account, खुद के लिए, और जो भी चीजे आ रहे हैं, उनको आप welcome करो, आप खुद की aura को, खुद की energy को, खुद के मत रखो आप, तो ही आप इस relationship में आगे बढ़ सकते हो, उसके साथ-साथ, अगर आप relationship में, let me check, कुछ card और निकालने हैं, देजे, अपने से बहुत से लोग हैं, जो नए relationship को लेकर के confused हैं, कि क्या आपको relationship में जाना चाहिए, या नहीं जाना चाहिए, अगर आपको कोई, you know, propose कर रहा है, या आपको life में कुछे हैं, ठीक है, cards are positive, और आप अगर उनको की life में आने देंगे, तो कुछ time के बाद आपका उनके साथी bonding अच्छी हो जाएगी, आपका relationship उनके साथ improve होगा, और जो past में आपकी little experience है, उनको लेकर के, सिर्फ आप अपने को block करके एक जगा मत रखिये, आपकी life में कुछ अच्छे लोग आ सकते हैं, जो आपकी life को और खुशुरत और बहुत सारी खुशियों के साथ भर सकते हैं, तो मैं अभी reading का include करती हूँ, एक दूसरे को space दीजे, एक दूसरे को respect करें, एक दूसरे के साथ दाइन सनाए, जितना space आपको चाहिए, उतना ही space उनको चाहिए, जिसना आप क्यारत के बारे में बात करते हैं, उतना ही उनको भी आपको appreciate करना चाहिए, तो कोशिश कर अपने partner को appreciate करने की, space देने की, और जादा over possessive होने की नहीं, relationship में over possessive होना relationship को खतम गर देता है, मार देता है एक तरीके से, ठीक है, और अगर आपकी life में कोई नया person आ आप से बात करना चाहता है, तो please आप उससे बात करें, communicate करें, respect करें उसके feeling को, और अगर आपको पसंद है, तो आप उसके साथ life में आगे पढ़िए, अगर नहीं पसंद है, तो बहुत respectfully उसको बोलिए, कि आप उसको पसंद नहीं करते हो, ताक कि उसको उपना time और energy आप विस्तमा करें, ठीक है, तो चलिए, इसी note पर मैं यहाँ पर reading को stop करती हूँ, अगर आपको reading अच्छे लगी, तो जरूर बताएगा,